हेलो दोस्तों, आज है 22 नवंबर। तो दोस्तों आज के Q&A में हम पांच सवाल लेंगे जो कि सबसे ज़्यादा पूछे गए हैं। तो दोस्तों वीडियो लंबा ना हो जाए इसलिए फटाफट शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहला और सबसे ज़्यादा जो सवाल पूछा गया है कि Sigachi के आईपीओ में हमें आगे क्या करना चाहिए। तो दोस्तों अगर आपने लिस्टिंग डे स्ट्रेटजी वाला वीडियो मेरा पूरा देखा हो तो मैंने आपको कहा भी था कि इसको धीरे धीरे करके आप सेल कीजिए, मतलब थोड़े थोड़े शेयर सेल कीजिए, जिससे क्या है कि अगर इसमें लोअर सर्किट भी लग जाता है तो आपके नुकसान नहीं होगा, क्योंकि टी टू डी सेगमेंट वाला शेयर जो है उस पर अपर सर्किट भी लगते हैं और वैसे वैसे लोअर सर्किट भी जल्दी लग जाते हैं, तो इससे क्या है कि आपको नुकसान नहीं होगा। तो अगर दो दिन के अंदर इसने साढ़े तीन गुना का प्रॉफिट दिया है तो साढ़े तीन गुना का प्रॉफिट कम नहीं होता। मतलब हमने अगर पंद्रह हज़ार रुपये भी लगाए हैं तो लगभग पचास पचपन हज़ार रुपये हो गए हैं। तो हमें दो दिन के अंदर तीस से चालीस हज़ार रुपये के शेयर सेल कर देने चाहिए थे, जिससे क्या है कि बेसिक अमाउंट भी निकल जाए और हमारा प्रॉफिट भी आ जाए और बाकी बचे शेयर हैं फिर लोअर सर्किट लगता है तो हमें नुकसान नहीं होता है। और बाकी जो सारे शेयर होल्ड करके बैठे हैं उन्होंने सोचा कि, कि पारस डिफेंस जैसा ये परफॉर्मेंस दिखाएगा तो उस हिसाब से वो लेके बैठे हैं, तो वो अभी लोअर सर्किट के अंदर है, वो भी नुकसान झेल रहे हैं। तो दोस्तों हर शेयर को एक दूसरे से कंपेयर ना करें। जैसा अगर पारस डिफेंस ने अगर परफॉर्मेंस दिखाया है, जरूरी नहीं है कि Sigachi भी वैसा परफॉर्मेंस दिखाएगा। मतलब किसी भी शेयर को दूसरे शेयर से कंपेयर ना करें, मतलब वो कैसा परफॉर्मेंस कर रहा है वो उसका परफॉर्मेंस अलग है और दूसरा शेयर कैसा परफॉर्मेंस कर रहा है तो उसका परफॉर्मेंस अलग होगा। क्योंकि दोस्तों पारस डिफेंस जो कंपनी थी डिफेंस सेक्टर की एक यूनिक कंपनी थी, इस कारण उसकी डिमांड बहुत ज़्यादा थी। हालांकि Sigachi भी फाइनेंशियली फंडामेंटली खराब नहीं है। और दोस्तों टी टू डी सेगमेंट के अंदर ऐसा ही होता है, कभी अपर सर्किट ज़्यादा लगते हैं तो फिर लोअर सर्किट भी हिट होते हैं। तो अब दोस्तों आगे आपको क्या करना चाहिए, अब क्या है कि आप या तो ऑर्डर लगा के रखें, जो भी अगर सेल करने का है, अगर आपको निकालना ही है तो ऑर्डर लगा के रखें, या टी टू डी सेगमेंट खत्म होने का वेट करें, वो दस दिन के बाद खत्म हो जाता है लगभग टी टू डी सेगमेंट, या इसके ऊपर आपको अपर सर्किट वगैरह लगता है तब आप उसका वेट कर सकते हैं। अब दोस्तों आगे भी ध्यान रखिएगा, कोई भी अगर बढ़िया भी शेयर हमें अलॉट होता है, अगर हमें शॉर्ट टर्म के लिए रखना है, मतलब लॉन्ग टर्म के लिए नहीं रखना है, तो हमें धीरे धीरे करके सेल ही करने चाहिए। और अगर आपका लॉन्ग टर्म का टारगेट है तो आप उसको भूल जाइए। और फिर दोस्तों दूसरा सवाल है कि पेटीएम के आईपीओ के अंदर हमें आगे क्या करना चाहिए। मतलब काफ़ी लोग फंस गए हैं पेटीएम के आईपीओ के अंदर। तो दोस्तों सबसे पहले मैंने आपको बताया भी था कि पेटीएम के आईपीओ में अप्लाई ना करें, मतलब मैंने आपको कहा भी था कि मैं अप्लाई नहीं करने वाला, इसका ग्रे मार्केट का प्रीमियम भी कम चल रहा है और ये कंपनी मुझे थोड़ी ओवर वैल्यूड लग रही है, आईपीओ भी काफ़ी बड़ा साइज का है, इसका जो प्राइस बैंड है वो भी बहुत ज़्यादा था, तो इस कारण मैं भी अप्लाई नहीं करने वाला था और मैंने मना भी किया था कि इस आईपीओ में बचें तो ज़्यादा बेहतर है। और लिस्टिंग डे स्ट्रेटजी भी, भी मैंने बताया था कि अब जिसके भी अलॉट हो गया है तो ये डिस्काउंट के साथ खुल सकता है, तो जितना भी कम लॉस हो वो बुक करके हमें एग्जिट हो जाना चाहिए। मतलब तो जो भी पहले दिन कम लॉस के साथ एग्जिट हुए हैं तो वो तो फायदे में रह गए हैं, और बाकी अभी जो काफ़ी इन्वेस्टर्स फंस गए हैं इस आईपीओ के अंदर, तो अब काफ़ी नुकसान हो चुका है। मुझे लगता है अब लॉस के अंदर भी सेल करके भी क्या करेंगे। और बाकी अब हम यही कर सकते हैं, थोड़ा मोमेंटम का वेट कीजिए, जब थोड़ा बहुत ऊपर आए तब उसके बाद सेल कर दीजिए। मतलब अगर आपको जल्दी से निकलना है तो कम लॉस के साथ एग्जिट होने का सोचें।
और बाकी ये लॉन्ग टर्म में कब चढ़ेगा इसका कोई फिक्स नहीं है। और फिर दोस्तों तीसरा क्वेश्चन ये है कि लेटेंट व्यू क्या हैप्पीएस्ट माइंड जैसा ही परफॉर्मेंस करेगा? तो दोस्तों पहले ही क्वेश्चन के अंदर मैंने आपको बताया कि किसी भी शेयर को दूसरे शेयर से कंपेयर ना करें। भले ही लेटेंट व्यू और हैप्पीएस्ट माइंड सिमिलर शेयर हो, पर किसी भी शेयर को दूसरे शेयर से हमें कंपेयर नहीं करना चाहिए। हर शेयर का परफॉर्मेंस अलग होता है। हालांकि लेटेंट व्यू एनालिटिक्स का शेयर अच्छा है, पर आप हैप्पीएस्ट माइंड से कंपेयर ना करें कि ये भी दस गुना हमें रिटर्न देगा, ऐसा जरूरी नहीं है। दोस्तों चौथा सवाल है कि म्यूचुअल फंड के अंदर इन्वेस्ट करना है तो कौन से फंड के अंदर हम इन्वेस्ट करें, मतलब किस फंड के अंदर हम एसआईपी करवाएं। तो दोस्तों अगर आपको कम रिटर्न चाहिए और सेफ पैसे चाहिए तो लार्ज कैप फंड के अंदर इन्वेस्ट कीजिए, और थोड़ा ज़्यादा रिटर्न चाहिए, मतलब लार्ज कैप से थोड़ा ज़्यादा रिटर्न चाहिए, थोड़ी बहुत उसमें रिस्क हो सकती है, तो मिड कैप में इन्वेस्ट कीजिए। और अगर आपको ज़्यादा रिटर्न चाहिए, उसके साथ ज़्यादा रिस्क भी मिलेगी, तो, तो स्मॉल कैप फंड के अंदर इन्वेस्ट कीजिए। मतलब स्मॉल कैप फंड में रिटर्न के चांसेस भी ज़्यादा हैं, उसके साथ साथ रिस्क भी ज़्यादा है। तो मेरा ये सजेशन रहेगा आप फ्लेक्सी कैप या मिड कैप फंड्स के अंदर इन्वेस्ट कीजिए, जिससे क्या है कि आपका रिस्क भी कम रहेगा और रिटर्न भी अच्छा मिलेगा। और दोस्तों पांचवा ये सवाल है कि हमारे जो फैमिली मेंबर्स हैं उन सभी के डीमेट अकाउंट बने हुए हैं, मतलब अलग अलग पैन कार्ड से बने हुए हैं, तो क्या आईपीओ में जब हम अप्लाई करते हैं तो उन सभी का पेमेंट हम एक ही यूपीआई आईडी से कर सकते हैं क्या? मतलब हम हमारे फैमिली मेंबर हैं, उन सभी का डीमेट अकाउंट बना हुआ है, तो उन सभी का पेमेंट क्या मैं अकेला कर सकता हूं मेरी खुद की यूपीआई आईडी से? तो दोस्तों इसका जवाब है कि काफ़ी लोग इसके अंदर अप्लाई करते हैं, मतलब इस तरह से अप्लाई करते हैं, एक ही यूपीआई आईडी से पेमेंट करते हैं, और मैंने भी करके देखा है पर्सनली, और मेरा आईपीओ रिजेक्ट नहीं हुआ है, और इस तरह से आप अप्लाई कर सकते हैं। और बाकी दोस्तों पर्सनली मैं यही सलाह दूंगा कि आप अलग अलग यूपीआई से करें तो ज़्यादा बेहतर है। और बाकी दोस्तों इस टाइप से पेमेंट कर सकते हैं, और मैंने भी इस तरह से अप्लाई करके देखा है, मतलब जो घर के सभी मेंबर्स हैं उन सभी का पेमेंट मैंने एक ही यूपीआई आईडी से किया है और आईपीओ रिजेक्ट नहीं होते हैं। तो दोस्तों आज के Q&A के अंदर ये पांच सवाल थे, और भी आपके कोई सवाल हो तो आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं, तो नेक्स्ट Q&A के अंदर हम उनके सवाल ले लेंगे। तो दोस्तों हमारा वीडियो अगर आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर करें और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ऐसे और भी वीडियोस हमारे चैनल पर आपको मिलते रहेंगे। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियोस के अंदर।